ये जो स्क्रीन पे आप महिलाएं देख रहे हैं ये इनका कोई हेयर एक्सटेंशन नहीं है, बल्कि ये अस, इनके असली बाल हैं। जी हाँ, अब ये चीजें ही ऐसी इस्तेमाल करती हैं जो गुणों का खजाना है। अगर आप भी यकीनन वो चीजें इस्तेमाल करोगे तो आपके बाल भी ऐसे ही जमीन छूने लगेंगे। चलो बनाते हैं फटाफट से ये नुस्खा जो ये इस्तेमाल करती हैं। इसके लिए हमें चाहिए शिकाकाई पाउडर। शिकाकाई का इस्तेमाल हमेशा से लोग करते आ रहे हैं बालों को लंबा घना बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने शिकाकाई का पाउडर ले लिया है एक से दो चम्मच। उसके बाद जो अगला इंग्रेडिएंट हम इसमें इस्तेमाल करने वाले हैं वो है भृंगराज। भृंगराज को बालों का राजा कहा जाता है। ये बालों की सारी परेशानियों को दूर करता है, घना बनाना, लंबा बनाना, सब चीजों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर हम ले रहे हैं भृंगराज पाउडर। फिर उसके बाद जो अगला इंग्रेडिएंट आपको इसमें यूज करना है वो है आंवला। आंवला आपके बालों को बहुत मजबूती देता है। समय से पहले अगर आपके बाल सफेद हो रहे हैं, कई लोगों को ये परेशानी हो जाती है समय से पहले बाल सफेद होने की, तो यहाँ पर आंवला पाउडर भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। उसके बाद आपको इसमें ऐड करना है कोकोनट ऑयल। आप चाहें तो सरसों का तेल भी ले सकते हैं या फिर आप जैतून का तेल भी ले सकते हैं। यार ओनियन बालों के लिए इतना ज्यादा हेल्पफुल है ना, इतना ज्यादा बेनिफिशियल है ऑनियन बालों के लिए, क्योंकि इस ऑनियन में भर भर के सल्फर होता है। तो मेरा बस चले तो मैं ऑनियन का ऑयल क्या, ऑनियन का ही शैम्पू, ऑनियन का ही कंडीशनर, सारे प्रोडक्ट ऑनियन के ही यूज करूं, क्योंकि ये बालों को जो फायदे देता है वो अनगिनत है। बाल इतना ज्यादा मजबूत बनाता है और hair growth में तो बेहद सहायक है। तो ऐसे ही मैं सर्च कर रही थी कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स जो जिसमें ओनियन हो, तो मुझे सडनली मिला Mamaearth का ओनियन शैम्पू और कंडीशनर जो उन्होंने रिसेंटली लॉन्च किया है। तो मेरे पास है यहाँ Mamaearth का ओनियन शैम्पू और Mamaearth का ओनियन कंडीशनर। Mamaearth के ब्रांड पे मैं इजीली ट्रस्ट इसलिए कर लेती हूँ क्योंकि ये प्लास्टिक पॉजिटिव ब्रांड है, इसमें किसी भी तरीके का सिलिकॉन, पैराफिन जैसे केमिकल्स नहीं है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है, हर हेयर टाइप्स पे ये सूट कर जाता है। और सबसे अच्छी इसकी बात ये है कि ये इजीली आपको आपके नज़दीकी स्टोर पर अवेलेबल है। उसके साथ साथ ये अमेजन, फ्लिपकार्ट, नायका, Purplle पर भी अवेलेबल है। आप चाहें तो इनकी app और इनकी website से भी इन प्रोडक्ट को परचेज कर सकते हैं। सारे प्रोडक्ट बजट फ्रेंडली हैं और आपको अगर इसमें थोड़ा डिस्काउंट चाहिए तो आप मेरा BKD 2024 coupon apply करके 20% का डिस्काउंट ले सकते हैं। अब हम बात करें अगर इसके शैम्पू और कंडीशनर की। Mamaearth onion shampoo with onion and plant keratin specially coloured hair और ट्रीटेड हेयर के लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल है। इसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल नहीं है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है। वहीं इसका कंडीशनर जो है वो ओनियन एंड कोकोनट मिक्स्ड है। ये भी आपके कलर एंड ट्रीटेड हेयर के लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल है। आपके हेयर को एकदम सिल्की शाइनी स्मूथ बनाता है और hairfall को भी ये बंद करता है। Mamaearth से आप जब भी कोई प्रोडक्ट अगर ऑर्डर करते हो या परचेज करते हो तो ये उसके बदले एक पेड़ लगाते हैं। 2025 तक इन्होंने मिलियंस पेड़ लगाने का संकल्प लिया है। तो आप भी इस जर्नी के साथ इनके साथ जुड़ सकते हो एनवायरनमेंट को प्योर करने के लिए। तो अगर आप भी इन प्रोडक्ट को परचेज करना चाहते हो तो लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से जाके आप इनके प्रोडक्ट को परचेज कर सकते हो। मैं यहाँ पर इसमें नारियल का तेल ले रही हूँ। नारियल का तेल हर इस हेयर टाइप के हेयर्स को सूट कर जाता है, इसलिए मैं इसको और ले रही हूँ। इसको बनाने के बाद आपको इसमें ना तो हीट करने की ज़रूरत है और ना ही इन्फ्यूज़ होने की ज़रूरत है। इसको आप बना के हाथ के हाथ इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको आप कम से कम जितना चाहें उतना स्टोर करके रख सकते हैं उतने दिन के लिए। ये तेल जितना पुराना होता जाता है उतना ही इफेक्टिव होता जाता है। रेगुलर अगर आप इसका इस्तेमाल करते रहोगे तो आपको बहुत बेस्ट रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। आपके बाल की ग्रोथ अगर काफ़ी टाइम से रुक चुकी है, बाल सफ़ेद होना स्टार्ट हो गए हैं, फ्रीजीनेस आ गई है बालों में, dandruff हो गया है, इची स्कैल्प हो गई है, किसी भी तरीके का इन्फेक्शन होगा, कुछ भी होगा, ये सिर्फ एक तेल आपके हेयर की सारी प्रॉब्लम्स को दूर करेगा। आपके बालों के लिए ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। किसी तरीके का केमिकल इसमें यूज़ नहीं हो रहा है और चाहे जब तक आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं, ऐसा भी कुछ नहीं है इसकी शेल्फ लाइफ वन मंथ हो या टू मंथ हो, आप जब तक चाहें इसे स्टोर करके रख सकते हैं। ये जितना पुराना होता जाएगा उतना ही ज़्यादा कारगर होता जाएगा। तो दोस्तों इस तेल को आप बनाइए, इससे फ़ायदा उठाइए। इसको इस्तेमाल करना बेहद आसान है। आप डेली भी इस तेल को लगा सकते हैं अपने बालों में। कुछ लोगों को आदत होती है डेली hair oil लिंक करने की, तो वो इस तेल को डेली लगा सकते हैं। या फिर जो लोग डेली तेल का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो रात को सोते टाइम तेल लगा लें, अगले दिन आप शैम्पू कर लें, या फिर आप शैम्पू से आधा घंटा पहले भी इस hair oil को अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं। तो बनाइए और इससे फ़ायदा उठाइए।